आज हम एक ऐसा cake recipe आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसको हम एक वेजिटेबल से तैयार करेंगे। नमस्कार, आज हम आपके साथ शेयर कर रही हूँ Carrot Cake Recipe, जिसमें ना बटर लगेंगे ना मिल्क मेड लगेंगे, घर के सामान से हम इसको तैयार करेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें डाल देंगे रेत या सॉल्ट, नमक, और इससे अच्छे से हम इसे चम्मच के सहायता से फैला देंगे। करीब करीब एक से डेढ़ कप, बड़ा कप से एक कप डेढ़ कप आप रेत या नमक लेना। इसको ढक के छः से सात मिनट के लिए हम गर्म करेंगे मीडियम फ्लेम पर। अब हम एक केक टिन लेंगे, उसमें घी या तेल हम हाफ टी स्पून डाल देंगे और अच्छे से फैला देंगे। आप चाहे तो बटर या घी भी लगा सकते हैं, मैं तेल का यूज कर रही हूँ। अब इसको हम ऊपर थोड़ा मैदा के डस्टिंग कर देंगे। उसके बाद एक बटर पेपर को हम इसके इस, इस तरीके से काट के, बिल्कुल इसका शेप में काट के हम इसके ऊपर रख देंगे। अब एक गाजर, बड़ा साइज़ का मैंने गाजर लिया हूँ और उसके छिलका निकाल के अच्छे से धो लिया है। उसके बाद एक ग्रेटर के सहायता से इस तरीके से हम ग्रेट कर लेंगे कैरेट को। पूरा गाजर को हमने ग्रेट कर लिया है। अब हम करीब one fourth cup dry fruits लिया है और इसमें किशमिश है, बादाम है और काजू है। आप चाहे तो सिर्फ अखरोट से भी इसको बना सकते हैं। मैं इसमें वन हाफ टी स्पून मैदा डाल के इसको कोटिंग कर दूंगी, ताकि जब केक में बैटर में डालूंगी ताकि ये ड्राई फ्रूट्स नीचे ना बैठ जाए। अब हम एक बर्तन में हाफ कप करीब तेल डालेंगे, उसमें डालेंगे चीनी का पाउडर एक कप। चीनी के पाउडर को मैंने, चीनी को मैंने मिक्सी जार में, मिक्सी जार में पाउडर बना लिया था, वो हम डाल देंगे। अब हम डालेंगे बटर मिल्क। आपके पास अगर बटर मिल्क ना हो तो दही भी डाल सकते हैं हाफ कप। अच्छे से हम इसको फेंट लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे दो टेबलस्पून हनी, शहद। उसको भी हम बटर मिल्क और चीनी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे लिक्विड इंग्रेडिएंट्स को हम पहले इस तरीके से मिक्स कर लेंगे तो केक अच्छा बनेंगे। अब एक ऑरेंज लेंगे, उसमें से ऊपर वाला छिलका हम हल्का हाथों से ऊपर वाला छिलका को हम इस तरीके से कद्दूकस करके करीब करीब वन टेबल स्पून हम ले लेंगे। और ध्यान रखना इसका अंदर का सफ़ेद हिस्सा ना चल, चला आए तो ये कड़वा लगेंगे, इसलिए हल्का हाथों से सिर्फ ऊपर वाला ही छिलका आप इस तरीके से ग्रेट कर लेना।
अब हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। एक छालनी लेंगे, उसमें एक कप और वन फोर्थ कप मैदा डालेंगे। साथ में डाल देंगे बेकिंग पाउडर वन टीस्पून और डालेंगे वन फोर्थ टीस्पून हम बेकिंग सोडा और डालेंगे चुटकी भर हम नमक डाल देंगे। एक Carrot Cake है तो थोड़ा नमक इसमें डाल, डालना ज़रूरी है। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम इसके ऐसे छान लेंगे। ये छानना बहुत ज़रूरी है केक में, इसीलिए आप इसको स्किप बिल्कुल नहीं करना। अब डालेंगे दालचीनी का पाउडर वन टीस्पून और डालेंगे जायफल का पाउडर हाफ टी स्पून। अच्छे से हम इस केक बैटर को हम फेंट लेंगे। एक ही डायरेक्शन में आप फेंटते जाना, जितना अच्छे से आप इसको फेंटेंगे और जल्दी जल्दी फेंटेंगे उतना ही केक हमारा अच्छा बनेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट केक है, बना के एक बार ट्राई करना, आप लोगों को ज़रूर पसंद आएंगे। अच्छे से हमने इसको फेंट लिया है। अब हम जो गाजर को ना के, ग्रेट करके रखा था वो हम एक कप डाल देंगे और डाल देंगे जो ड्राई फ्रूट्स हमने मैदा से कोटिंग करके रखा था वो हम डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे केक के बैटर के साथ। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही लाजवाब एक केक है। एक बार बनाएंगे तो आपको बार बार एक केक बनाने के मन करेंगे। बहुत ही टेस्टी केक बनता है, बना के ट्राई ज़रूर करना आप लोग। अच्छे से हम इसको मिक्स कर चुका है। और केक टिन जो हमने तैयार करके रखा था उसमें से ये बैटर डाल देंगे। सारे बैटर को डालने के बाद इसको हम थोड़ा सा थपथपाएंगे ताकि अंदर का जो बाबल है वो निकल जाए और केक अच्छे से हमारा फूल जाए। पहले से जो नमक हमने गरम करने के लिए रख दिया था उसके ऊपर एक केक टिन रख देंगे और पैंतीस से चालीस मिनट के लिए हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको हम कुक कर ले, बेक कर लेंगे। चालीस मिनट बाद हम आप लोगों को दिखा रही हूँ। एक टूथपिक लेंगे या चाकू लेंगे, उसके साथ ऐसे हम इसको चेक कर लेंगे। अगर स्मूथली ये बाहर निकल गया इसका मतलब केक हमारा रेडी है। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे बिल्कुल। ठंडा करने के बाद एक चाकू के सहायता से इस तरीके चारों साइड हम इसको थोड़ा-थोड़ा एक कर देंगे ताकि केक हमारा अच्छे से निकल जाए।
ऐसे तो हमने बटर पेपर लगा के रखा था, आसानी से केक निकल भी जाएंगे। और एक प्लेट लेंगे, उसके ऊपर इसको पलटा देंगे। और देखिए कितना अच्छे से केक हमारा बन के रेडी हो गया है। अब जो बटर पेपर है उसको हम निकाल देते हैं। बिल्कुल सॉफ्ट केक बन के तैयार हुआ है। बहुत ही स्पंजी केक बन के तैयार होता है, सॉफ्ट भी बहुत ही है। एक दूसरा प्लेट लेंगे, इस तरीके से हम पलटा देंगे। देखिए केक हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम काट के दिखा रही हूँ आप लोगों को कितना स्पॉन्जी है और कितना सॉफ्ट है ये केक। बिल्कुल घर का सामान से हम इसको तैयार किया है। ना बटर ना कॉर्नेट्स मिल्क, कुछ भी ज़रूरत नहीं है। देखिए केक हमारा रेडी है। रेसिपी अगर पसंद आए Like share subscribe ज़रूर करना। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना। Bye bye.